आओ पढ़ें पाठ आठ मेरा विद्यार्ती जीवन माई स्टूडेंट लाइफ स्कूल में मैं बहुत हुश्यान नहीं तो मूर्ख भी नहीं माना जाता था शिक्षकों के प्रती प्रेम भावना हमेशा प्रकट करता रहा हर साल माबाप को विद्यार्ती की पढ़ाई वे चाल चलन के संबंद में प्रमान पत्र भेजे जाते उनमें कभी मेरी पढ़ाई या चाल चलन की शिकायत नहीं की गई दूसरे दर्जे के बाद तो इनाम भी पाई और पांचवे तता छटे दर्जे में तो क्रमश चार रुपे और पंदा रुपे की मासिक छातर विर्थियां भी मिली थी छातर विर्थियां मिलने में मेरी योग्यता की अपेक्षा भाग्य ने अधिक सायता की छातर वृत्तियां सब लड़कों के लिए नहीं थी और उस समय 40-50 विद्यार्थों की कक्षा में सौराश्ट्र प्रांत के विद्यार्थी बहुत नहीं होते थे अपनी तरह से तो मुझे ये याद आता है कि मैं अपने को बहुत योग्य नहीं समझता था इनाम अथवा छातर वृत्ति मिलती तो मुझे अश्चर्य होता परन्तु हाँ अपने आचरन का मुझे बड़ा ख्याल रहता सदाचार में यदि चूख होती तो मुझे रोना आ जाता यदि मुझसे कोई ऐसा काम बन पड़ता जिसके लिए शिक्षक को उलहाना देना पड़े अथवा उनका ऐसा विचार भी हो जाए तो मेरे लिए असहय हो जाता मुझे याद है कि एक बार मैं पिटा भी था मुझे इस बात पर तो दुखना हुआ कि मैं पिटा किन्तु इस बात का बहुत दुख हुआ कि मैं दंड का पातर समझा गया मैं फूट फूट कर रोया ये घटना पहली या दूसरी कक्षा की है उस समय दोराब जी एदल जी गीमी हेड मास्टर थे वे अनुशासन प्रिये थे वे अनुशासन के नियमों का पालन करवाते विधि पूर्वक काम करते और काम लेते तथा पढ़ाई अच्छी कराते उन्होंने उचे दर्जे के विद्यारतियों के लिए वयाम क्रिकेट आदी अनिवारे कर दिये थे मेरा जी खेल में न लगता था खेल अनिवारे होने के पहले मैं वयाम करने क्रिकेट या फुटबॉल खेलने कभी न जाता था अनजाने में मेरा जेपूपन भी एक कारन था अब मैं देखता हूँ कि वयाम के प्रति ये अरुची मेरी भूल थी उस समय मेरे अंदर ऐसे गलत विचार थे कि वयाम का शिक्षा के साथ कोई संबंद नहीं है पीछे जाकर मैंने जाना कि वयाम भी उतना ही महतोपून है जितनी शिक्षा फिर भी मुझे कहना चाहिए कि कसरत में न जाने से मुझे कोई नुकसान न हुआ इसका कारण है पुस्तकों में मैंने पढ़ा था कि खुली हवा में घूमना अच्छा होता है यह मुझे पसंद आया और तभी से घूमना अच्छा लगने के कारण घूमने जाने की मुझे आदत पढ़ गई जो की अब तक है घूमना भी एक प्रकार का वयाम है और इस कारण मेरा शरी थोड़ा बहुत सुगठित हो गया अरुची का दूसरा कारण था पिता जी की सेवा शुरूश्या करने की तीवर एक्छा स्कूल बंध होते ही तुरंद घर पउच कर उनकी सेवा में जुट जाता जब वयाम अनिवारे कर दिया गया तब इस सेवा में विग्न उपस्तित होने लगा मैंने अनुरोध किया कि पिता जी की सेवा करने के लिए वयाम से मुक्ति मिलने चाहिए परन्तु गीमी साहब क्यों कर मुक्ति देने लगे एक शनिवार को सुबे का स्कूल था शाम को चार बजे वयाम में जाना था मेरे पास घड़ी न थी आकाश में बादल छा रहे थे इस कारण समय का पता ना चल सका बादलों से मुझे धोका हुआ जब तक वयाम के लिए पहुँचा तब तक सब लोग चले गए थे दूसरे दिन गीमी साहब ने हाजरी देखी तो मुझे गैर हाजर पाया मुझे से कारण पूछा कारण तो जो था वही मैंने बतलाया उन्होंने उसे सचना माना और मुझे पर एक या दो आना ठीक याद नहीं जुर्माना कर दिया मुझे इस बात से अत्यनत दुख हुआ कि मैं जूठा समझा गया मैं ये कैसे सिद्ध करता कि मैंने जूठ नहीं बोला पर कोई उपाय न रहा था मन मसोस कर रह जाना पड़ा मैं रोया और समझा कि सच बोलने वाले को असापधान भी नहीं रहना चाहिए अपनी पड़ाई के दिनों में मेरी वे पहली और आखरी भूल थी मुझे कुछ-कुछ स्मरन है कि अंथ में वे जुर्माना माफ कर दिया गया था कुछ दिन बाद वयाम से चुट्टी मिल गई पिता जी की चिठी जब हेड मास्टर को मिली कि मैं अपनी सेवा सूचरा के लिए स्कूल के बाद इसे अपने पास चाहता हूँ तब जाकर उससे चुटकारा मिला वयाम की जगा मैंने घूमना जारी रखा इस कारण शरीर से मेहनत ना करने की भूल के लिए शायद सजा न भोगनी पड़ी हो परन्तु एक दूसरी भूल की सजा मैं आज तक पा रहा हूँ पढ़ाई में सुलेक होना आवशक नहीं ये कुब बुद्धी मेरे मन में ना जाने कहां से आ गई जो ठेट विलायट जाने तक रही खास कर दक्षिन अफरीका में जहां वकीलों के और दक्षिन अफरीका में जन में वह पड़े यूगकों के मोती की तरह अक्षर देखे तब तो मैं बहुत लज जाया और पच्चताया मैंने देखा कि लेक का खराब होना अधूरी शिक्षा की निशानी है मैंने पीछे अपना लेक सुधारने की कोशिश की परन्तु पके घड़े पर कब मिट्टी चड़ सकती है जिस बात की अभेलना मैंने बचपन में की उसे मैं फिर आज तक न सुधार सका हर एक नव्युवक और नव्युपती मेरे उधारन को देखकर चेते और समझे कि सुलेक शिक्षा का आवशक अंग है लेक सुधारने के लिए आलेखन कला आवशक है मैं तो अपनी ये राय बता रहा हूँ कि बालकों को आलेखन कला सीखनी चाहिए जिस प्रकार पक्षियों और वस्तों आदी को देखकर बालक उन्हें याद रखता है और आसानी से पहचान लेता है उसी प्रकार अक्षरों को भी पहचान लेता है जब आलेखन कला सीखकर चितर आदी बनाना सीख जाता है तब यदी अक्षर लिखना सीखे तो उसके अक्षर सुन्दर हो जाएंगे संस्कृत मुझे रेखा गनित से भी अधिक मुश्किल मालूम पड़ी रेखा गनित में तो रटने की कोई बात ना थी परन्तु संस्कृत में मेरी दृष्टी से सब रटना था यह विश्य भी चौती कक्षा से शुरू होता था चटी कक्षा में जाकर इस विश्य से मेरा तो दिल बैठ गया संस्कृत शिक्षक बड़े सरल थे विद्यार्तियों को बहुतेरा पड़ा देने का लोब उने रहा करता संस्कृत वर्ग और फार्सी वर्ग में एक प्रकार की प्रतिस्परदात रहती फार्सी के मौलवी साहब नरम आदमी थे विद्यार्ति आपस में बाते करते कि फार्सी बड़ी सरल है और मौलवी साहब भी भले आदमी है विद्याति जितना याद करता है उतने पर ही वे निभा लेते हैं सरल होने की बात से मैं लल्चाया और एक दिन फार्सी की कक्षा में जा बैठा संस्कृत शिक्षक को इससे दुख हुआ उन्होंने बुलाया और कहा ये तो सोचो कि तुम किसके लड़के हो धरम की बाशा तुम नहीं पढ़ना चाते तुमको जो कठिनाई हो सो मुझे बताओ मैं तो समस्त विद्यातियों को अच्छी संस्कृत पढ़ाना चाता हूँ आगे चल कर तो इसमें रसकी घूट मिलेंगी तुमको इस तरह निराश नहीं होना चाहिए तुम फिर मेरी कक्षा में आकर बैठो मैं शर्मिंदा हुआ शिक्षक के प्रेम की अवहेलना न कर सका आज मेरी आत्मा मास्टर कृष्ण शंकर का उपकार मानती है क्योंकि जितनी संस्कृत मैंने उस समय पढ़ी थी यदि उतनी भी न पढ़ी होती तो आज मैं संस्कृत के शास्त्रों का जो आनंद ले रहा हूँ वे न ले पाता बलकि मुझे इस बात का पश्चाताप रहता है कि मैं संस्कृत अधिक न पढ़ सका क्योंकि आगे चल कर मैंने समझा कि किसी भी हिंदू बालक को संस्कृत का अच्छा अध्यन के बिना नहीं रहना चाहिए अब तो मैं ये मानता हूँ कि भारत वर्ष की उच्चि शिक्षा में मात्री भाषा के उपरांत, राष्ट्र भाषा हिंदी संस्कृत, फार्सी अर्बी और अंग्रेजी के लिए भी स्थान होना चाहिए इतनी भाषाओं की गिंती से किसी को डर जाने की आवशक्ता नहीं यदि विदिपूर्वक भाषाएं पढ़ाये जाएं और सब विश्यों का अध्यन अंग्रेजी के द्वारा करने का बोज हम पर ना हो तो ये भाषाएं भार ना मालुम हो बलकि उनमें बड़ा रस आने लगे फिर जो एक भाषा को विदिपूर्वक सीख लेता है उसे दूसरी भाषाओं का ग्यान सुगमता से हो जाता है सच पूछे तो हिंदी, गुजराती, संस्कृत इने एक ही भाषा मानना चाहिए यही उर्दू, फार्सी और अर्भी के लिए कह सकते है मैंने 6-7 साल की उम्र से लेकर 16 वर्ष तक विद्याधन किया परंतु स्कूल में कहीं धर्म शिक्षा ना मिली जो चीज शिक्षगों के पास से सहज ही मिलनी चाहिए थी वह ना मिली फिर भी वातावरन से तो कुछ न कुछ धर्म प्रेणा मिला करती थी यहां धर्म का व्यापक अर्थ लेना चाहिए धर्म से मेरा अभिप्राय आत्म ग्यान से है मैं इस बात का अच्छी तरह अनुभव कर रहा हूं कि बचपन में पड़े शुब अशुब संसकार बड़े घेरे हो जाते हैं और इसलिए यह बात अब मुझे बहुत खल रही है कि लड़कपन में कितने ही अच्छे ग्रंथों का शवन पाठ ना हो पाया मोहंदास करमचंद गांधी